आज हम बनाएँगे कुछ मीठा खस्ते जैसा। तो उसके लिए चाहिए मैदा, शक्कर, इलायची पाउडर, बेकिंग पाउडर, सूखा नारियल और घी। तो ये सब मिक्स करके मैंने आटा रेडी कर लिया है। अब उसको छोटे छोटे राउंड करेंगे। ज़्यादा बड़ा राउंड नहीं करना है क्योंकि ये फ्राई होने के बाद डबल साइज़ हो जाता है। और इसमें एक छोटा सा होल करेंगे। होल इसलिए करेंगे कि जब हम फ्राई करें तो ये अंदर तक अच्छे से फ्राई हो सके। तो अब ये बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अब इसको फ्राई करते हैं। याद रखना, आपको तेल ज़्यादा गर्म नहीं रखना है और लो फ्लेम में ही आपको इसको फ्राई करना है। तो अभी आप इसका साइज़ देख सकते हो, डबल हो चुका है। तो अब इसको आराम से हम दूसरे साइड पलटी कर देंगे फ्राई होने के लिए। ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करना, वरना ये टूट भी सकता है। तो अभी ये दोनों साइड फ्राई हो चुका है और लो फ्लेम में ही आपको फ्राई करना है। और अब इसको हम निकाल लेते हैं एक एक करके। ये जितना बनाना इजी है, उतना खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो ज़रूर आप एक बार घर पे ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, खाने में बहुत अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, कमेंट्स करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ।